प्रिपरेशन के लिए टाइम तो मिल गया है, मुद्दा ये नहीं है कि प्रिपरेशन कैसे करें क्या करें, उसके बारे में तो बात कर ही लेंगे, उसके बारे में तो बता ही देंगे। मुद्दा अब ये है, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं, डाउट है, बहुत सारे न्यूमरस थॉट्स आ रहे हैं अब दिमाग में। एक महीने का टाइम बहुत ज्यादा टाइम होता है किसी भी प्रोफेशनल एग्जाम के लिए, और अगर उसमें हम लोग को एक महीने का टाइम मिल चुका है, ठीक है, तो उसका यूटिलाइजेशन कैसे करें, प्लस हमारे दिमाग में जो डाउट्स आ रहे हैं उसको क्लियर करूंगा इस वीडियो में। तो hey guys, Hardik Mishra this side, welcome back to my youtube channel. एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूं CMA intermediate वाले बच्चों के लिए, तुम्हारे दिमाग में बहुत सारे जो डाउट्स आ रहे हैं उसको क्लियर करने के लिए। तो चैनल में अगर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करते हुए जाना, कमेंट सेक्शन में अपने पॉइंट ऑफ व्यू भावनाएं जरूर व्यक्त करें। तो सबसे पहले CMA inter वाले बच्चे, अगर आप ग्रुप वन सिर्फ देना चाहते थे, अगर आप सिर्फ ग्रुप टू देना चाहते थे, या आप कोई भी ग्रुप अभी नहीं दे के दिसंबर में देने वाले थे, या आप सिंगल या बोथ ग्रुप की प्रैक्टिस कर रहे थे और अब बोथ ग्रुप देना चाहते हो, मतलब मैं बोल रहा हूं या तो आप कोई भी ग्रुप नहीं देने वाले थे दिसंबर में देने वाले थे, या तो आप सिंगल ग्रुप देना चाहते थे पर आप बोथ ग्रुप के दिमाग में ख्यालात आ रहे हैं, या आप रिपीटर हो, ठीक है, तो उस सिचुएशन में डिफरेंट सिचुएशंस में, अलग अलग सिचुएशंस में अलग अलग एनालिटिक्स, अलग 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 ब्रेक डाउन करूंगा आप लोगों के लिए, मतलब इतने बार अलग करेंगे ना उसको कि अलग हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं तुम लोग को एक चीज क्लियर करूं, ग्रुप वन जो है ना वो ज्यादा लेंदी पोर्शन है as compare to group two, क्योंकि ग्रुप वन में डायरेक्ट टैक्स है, कॉस्टिंग है, अकाउंट्स है, ये सब बहुत लेंदी पोर्शन है as compare to group two, ठीक है। तो अब कुछ बच्चे ऐसे जो लोग ग्रुप टू की प्रिपरेशन चालू किए थे because of lack of time, जो foundation क्लियर किए थे वो बच्चे, और अभी ग्रुप टू ही देने वाले थे जून में, और कुछ बच्चे ऐसे थे जो लोग ग्रुप वन की प्रिपरेशन चालू किए थे ऑफकोर्स। तो मैं एकदम सिंपल बेंचमार्क बता रहा हूँ बेटा, this is the most practical way. अब तुम लोग बोलोगे भैया ये आप सर्वे कंडक्ट करके निकालो, नहीं बेटा, पर्सनल एक्सपीरियंस है मेरे को इस चीज का, क्योंकि मेरा जो अटेम्प्ट था फर्स्ट ग्रुप जो है वो पोस्टपोन हो गया था और जो सेकंड ग्रुप था वो ऑन टाइम हुआ था नवंबर में, तो दोनों के बीच में जो गैप था ना वो कम हो गया था। मेरे साथ ये सेम चीज हो चुकी क्योंकि उस टाइम इलेक्शंस थे, प्राइम मिनिस्टर इलेक्शन थे, तो सेंटर्स खाली नहीं थे, तो इसलिए मेरा एग्जाम एक महीने पोस्टपोन कर दिया गया था। तो सेम सिचुएशन में मैं भी कहीं ना कहीं स्टक था और इसलिए मैं प्रैक्टिकली तुमको पर्सनल एक्सपीरियंस से चीज बता सकता हूँ। तो अगर तुम्हारे कोई भी दो सब्जेक्ट, एटलीस्ट दो सब्जेक्ट एटी परसेंट कंप्लीट हो चुके हैं या उससे ज्यादा कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट आप ग्रुप वन के लिए जाओ जून में। और same thing applies to group two, चाहे आप ग्रुप वन हो चाहे ग्रुप टू, कोई भी दो सब्जेक्ट उस ग्रुप का अगर आपका एटी परसेंट से ज्यादा कंप्लीट हो चुका है, hundred percent without a single thought group one के लिए चले जाओ। अब मैं ये सब क्यों बोल रहा हूं, अगर तुम बोथ ग्रुप की प्रिपरेशन कर रहे हो दिसंबर के लिए, I just I am not here to change your point of view, I am just here to guide you, this is my point of view कि अगर आप एक ग्रुप अभी दे दोगे और आपके पास टाइम कम है, ठीक है, आने वाले समय आपके पास टाइम कम रहेगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता दिसंबर अटेम्प्ट बार बार पोस्टपोन इंस्टीट्यूट करेंगे, नहीं करेंगे, तो हम यही मान के चलते हैं नहीं करेंगे, तो आपके पास जो कम टाइम रहेगा उसमें ग्रुप टू की प्रिपरेशन आप आसानी से कर सकते हो। तो that's the point. तो ये बेंचमार्क एक क्राइटेरिया है, अब अपने आप को जज करो आप, ठीक है। दूसरी बात ये, अगर आप सिंगल ग्रुप देने का प्लान कर रहे थे, लाइक सिर्फ ग्रुप वन देने वाले थे या सिर्फ ग्रुप टू देने वाले थे, और अब आपको ऐसे लग रहा है टाइम मिल गया चलो बोथ ग्रुप दे देते हैं, तो मैं बता रहा हूँ सिंगल बेंचमार्क, अगर आपका कोई भी एक ग्रुप, चाहे वो ग्रुप वन हो चाहे ग्रुप टू हो, अगर नाइंटी परसेंट से ज्यादा कंप्लीट हो चुका है, उसके साथ में अगर आपके दूसरे वाले ग्रुप के, जैसे मान लो अगर आप ग्रुप वन की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ग्रुप वन का पूरा पोर्शन नाइंटी परसेंट कंप्लीट हो गया है, प्लस अगर आपके ग्रुप टू के कोई भी दो सब्जेक्ट, एनी टू सब्जेक्ट eighty percent या उससे ज्यादा कंप्लीट हो गए, तब आप बोथ ग्रुप ले जाओ, अदरवाइज आप मत जाओ। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं एकदम प्रैक्टिकल वे में बता रहा हूँ। कोई भी सब्जेक्ट आप उठाओ, एटलीस्ट डेढ़ से दो महीना आपको उसको खत्म करने में लगेगा अगर आप अच्छे से खत्म करना चाहते हो। चालू छाप चीजों के बारे में बात यहाँ मैं नहीं करूंगा। अगर आप उसको अच्छे से खत्म करना चाहते हो डेढ़ से दो महीना आपको लगेगा, ठीक है। On a lower side it's 1.5 month, on a upper side it's 2 months. तो अगर आप तुम प्रैक्टिकली सोचो कि तुम्हारा सिर्फ ग्रुप वन का 80 या 90% पोर्शन हुआ है और ग्रुप टू पूरा वैकेंट भरा हुआ है, पूरा मतलब खाली पड़ा हुआ है, ठीक है, तो तुम्हारे पास अभी कितना टाइम बचा है? तुम्हारे पास 93 डेज है। ये देखो मैं सुबह foundation वालों की स्ट्रैटेजी बता रहा था, तुम्हारे पास 93 डेज है। अब 93 डेज में अगर आप दो महीने बैठ के, है ना, दो सब्जेक्ट, अब भाई एक दिन में तुम दो या तीन सब्जेक्ट ही पढ़ सकते हो, तो सोचो अपने आपको कितना प्रेशर बना के अगर तुम तीन सब्जेक्ट दो महीने में खत्म कर भी लोगे, फिर भी एक सब्जेक्ट बच जाएगा, वो भी एक महीने में खत्म कर लोगे। I just wanted to ask you one thing, group one और ग्रुप टू दोनों की रिविजन कब करोगे? दोनों की भी रिवीजन कब करोगे? जस्ट इसका आंसर दे दो मेरे को। नहीं कर पाओगे तो प्रैक्टिकली सोचो, प्रेशर में आके काम मत लो, पता चला बोथ ग्रुप उठाने के चक्कर में नहीं पड़ गए। तो अब इस सिचुएशन में मैं बच्चे को एक रिकमेंडेशन दे सकता हूं कि बेटा ग्रुप वन खत्म कर ले पूरा और सेकंड ग्रुप के ना दो सब्जेक्ट्स तगड़े कर ले, तगड़े मतलब एकदम ताकतवर कर ले, लाइक कंपनी अकाउंट्स कर सकते हो, एफएम कर सकते हो, एफएम या कॉस्ट, ठीक है, एकदम स्ट्रॉन्ग कर लो और फर्स्ट ग्रुप पूरा अपीयर करो, सेकंड ग्रुप के बस वो दो सब्जेक्ट अगर तुम चाहो तो बैठ सकते हो, एग्जाम्पशन स्कोर कर लो, नेक्स्ट अटेम्प्ट में एग्जाम्पशन क्रेडिट ले लेना। नेक्स्ट अगर चाहो तो ऐसा कर सकते हो, मतलब if you want कि यार मेरे पास एक महीना एक्स्ट्रा है, मैं कुछ कर सकता हूं, कुछ एक्स्ट्रा कर सकता हूं। ये दूसरा ऑप्शन, एक और ऑप्शन दे रहा हूं, ग्रुप वन पूरा खत्म करके रख दो और उसका धीरे धीरे रिवीजन करते रहो, ठीक है। रिवीजन कैसे होगा बताऊंगा आगे, धीरे धीरे रिवीजन। और ग्रुप टू के कोई भी दो सब्जेक्ट खत्म कर लो, अटेम्प्ट मत देना, अटेम्प्ट दिसंबर में देना। क्यों? क्योंकि जब तुम्हारा अभी वाला एग्जाम हो जाएगा जुलाई वाला, जुलाई वाला एग्जाम अगस्त तक खिंचा रहा है, उसके बाद तुम्हारे पास दिसंबर अटेम्प्ट के लिए टाइम कम रहेगा, तो उस टाइम पे दो सब्जेक्ट बचे हुए कर लेना। अभी दो सब्जेक्ट आधे कर लो, आधे हो रहे आधे कर लो, एक सब्जेक्ट हो रहा है एक सब्जेक्ट कर लो, अभी से एक सब्जेक्ट करके रख लोगे तो उस टाइम पे सिर्फ तीन सब्जेक्ट बचेंगे। तो ये तुम्हारे पास ये ऑप्शन सब बच जाते हैं, ठीक है, करने के लिए। बात करें अगर रिपीटर्स की, रिपीटर्स मतलब वो बच्चे जिन लोग ऑलरेडी अटेम्प्ट दे चुके हैं जनवरी अटेम्प्ट वाले, और ड्यू टू सम रीजन, ठीक है, किसी सब्जेक्ट में फेल होने की वजह से उनका अटेम्प्ट लग चुका है, तो यहाँ पर बहुत सारी अलग अलग चीजें बनती है। अभी वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत सारी बातें करना बचा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट ऑफ व्यू बनते हैं। पॉइंट ऑफ व्यू नंबर वन, पहले तो तुम लोग ये डाउट में हो गए अब सिंगल ग्रुप दे कि बोथ ग्रुप दे, क्योंकि पहले तो तुम सोच रहे थे सिंगल दे देते हैं टाइम कम है, ठीक है, रिजल्ट आने में देर हो गया है ना, तो अब तुम सोच रहे हो एक महीने का टाइम मिला है बोथ ग्रुप दे दे सब रिवाइज करके। तो ये भी एक क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है कि जो आपने प्रीवियस अटेम्प्ट दिया है उसमें आपने सिर्फ सिंगल ग्रुप दिया था या सिर्फ बोथ ग्रुप दिया था। अगर आपने बोथ ग्रुप दिया था, इसका मतलब मैं ये एज्यूम कर चल रहा हूं कि आपके बोथ ग्रुप की प्रिपरेशन हो चुकी है, बस दो या तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें आप वीक हो, ठीक है, दो या तीन सब्जेक्ट ऐसे जिसमें आप वीक हो, मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूं। अगर आप बोथ ग्रुप प्रिपेयर करके रखे थे, चलो चार, चार सब्जेक्ट भी एज्यूम कर लेता हूं वीक हो, तो उस सिचुएशन में you can definitely go for both group, definitely. अगर आप पहले बोथ ग्रुप दिए थे आप अब भी बोथ ग्रुप के लिए जा सकते हो। और अगर आप पहले सिंगल ग्रुप दिए थे और अभी आप उसको छोड़ के कोई और ग्रुप की प्रिपरेशन चालू कर दिए थे, है ना, और अभी भी आप सिंगल ग्रुप अपीयर करने का सोच रहे थे।
पर जैसे ही नोटिफिकेशन आई एक महीना आगे, आप सोच रहे हो चलो हम सेकंड ग्रुप की प्रिपरेशन करके बोथ ग्रुप दे देते हैं, तो मैं बोलूंगा बेटा थोड़ा रिस्की हो सकता है। क्यों? क्योंकि मैं जैसा कि तुम लोगों को इसके पहले दूसरे इनको इनको इन लोगों को बताया, इस कैटेगरी के स्टूडेंट्स को बताया कि अभी एक पूरा पूरा ग्रुप, मतलब अभी इतना टाइम नहीं है कि आप एक ग्रुप को पूरा रिवाइज कर लो और दूसरे ग्रुप को स्क्रैच से स्टार्ट करके खत्म कर लो, इतना टाइम अब तुम्हारे पास नहीं है, ठीक है। इसलिए मैंने ये क्राइटेरिया बता दिया। तो अगर आप इस क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हो, you can go for both group. इधर जो रिपीटर्स है वो बच्चों को मैं हाईली रिकमेंड करूंगा गाइस, सिंगल ग्रुप जो देने वाले थे उसी पे जाओ, उसी को स्ट्रॉन्ग करो और उसी पे दे दो, दिसंबर में दे देना दूसरा अटेम्प्ट, ठीक है। और या फिर अगर तुम्हारे को ऐसा लग रहा है नहीं यार एक ग्रुप आप पूरा एकदम पावरफुल प्रिपेयर हो चुका है, तो ग्रुप टू के एक आध सब्जेक्ट कर लो प्रिपेयर, ठीक है, उस खाली टाइम में, ठीक है। पर बोथ ग्रुप के लिए मत जाना क्योंकि अब रिस्की हो सकता है बहुत ज्यादा, ठीक है। बाकी जो लोग पहले बोथ ग्रुप दिए थे अभी आराम से बोथ ग्रुप ले जा सकते हो और बहुत टाइम मिल चुका है। तो जाना कैसे है? तो रिपीटर्स वाले जो बच्चे, या फिर मैं इधर की बात करूं ग्रुप वन और ग्रुप टू वाले जो बच्चे हैं, तुम लोगों को कुछ बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तुम जो बचा हुआ ट्वेंटी परसेंट पोर्शन है वो दस दिन के अंदर खत्म करने की कोशिश करो, हो जाएगा। मेरे को पता है लास्ट लास्ट के जो पोर्शन होते हैं वो थ्योरी वोरी बचा रहता है, वो तो तुम जल्दी जल्दी कर सकते हो, ठीक है। बोथ रिमेनिंग सब्जेक्ट को साइमल्टेनियसली स्टार्ट करो, मतलब एक दिन में दो सब्जेक्ट, एक दिन में दो सब्जेक्ट, बचे हुए दोनों सब्जेक्ट को साइमल्टेनियसली। अब तुम लोग बोलोगे भैया आप पार्शियल हो, मैं बोला क्यों भैया foundation वालों को दिन भी बताए हो कि इतने तारीख को ये करना, इतने तारीख को ये करना। तो बेटा मैं ये बोल रहा हूं foundation वाले बच्चे मेरे से ही हैंडल हो रहे हैं पूरे, जितनी पॉपुलेशन है मेरे youtube channel में कोई भी पेड क्लासेस नहीं लेके रखा है, सब मेरे से ही पढ़ रहे हैं, है ना। पर यहाँ पर बहुत सारे बच्चे कोई फेस टू फेस लेके रखे होंगे, कोई लाइव लेके रखे होंगे, कोई पेन ड्राइव लेके रखे होंगे, कोई गूगल ड्राइव लेके रखे होंगे, सबकी स्ट्रैटेजी अलग चल रही। तो इसलिए मैं डे बेसिस वाला नहीं बता सकता, नहीं तो तुम्हारी स्ट्रैटेजी बिगड़ जाएगी। तो तुम अपनी स्ट्रैटेजी बताओ, मैं तुम्हारी स्ट्रैटेजी में इंप्रूवमेंट लाने की कोशिश करता हूं, ठीक है। रिमेनिंग साइमल्टेनियसली चलाओ, ठीक है। कंप्लीट करो बीस जून के पहले पूरा सिलेबस, बीस जून के पहले बंद हो जाना चाहिए। बीस जून के पहले जो वीडियो लेक्चर देखने वाला पोर्शन है, जो लाइव क्लासेस वाला पोर्शन है, जो बुक के क्वेश्चन करने वाला पोर्शन है, बंद हो जाना चाहिए बीस जून के पहले। फिर रिवीजन प्लान बनाओ इक्कीस जून से एग्जाम तक का, इक्कीस जून से एग्जाम तक के आपके रिवीजन प्लान बनेंगे। रिवीजन प्लान तो ऑफकोर्स मैं ले आऊंगा। ऑल्सो मैं बता रहा हूँ रिवीजन वीडियोस मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ अपने सब्जेक्ट्स की, कॉस्टिंग और अकाउंट्स की रिवीजन वीडियो का बीड़ा मैंने उठाया है, तो मैं करूंगा जरूर provide. Law should be form part of your daily plans. Law को आपके डेली प्लान्स में एक पार्ट दो, चाहे आप एक घंटा दो चाहे आप दो घंटा दो, मैं रेकमेंड करता हूं दो घंटा दे दो। दो घंटा लॉ डेली आपके शेड्यूल में होना चाहिए। आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, दो घंटा लॉ डेली आपके सब्जेक्ट में होना चाहिए। और लिख लिख के प्रैक्टिस करना है, बहुत टाइम अब बचा हुआ है, अब लिख लिख के प्रैक्टिस करो। दिन भर राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज्यादा होनी चाहिए, राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज्यादा होनी चाहिए। फिर बोल रहा है राइटिंग प्रैक्टिस कंपलसरी है और side by side revision strategy will help you, ठीक है। Side by side revision strategy मतलब अगर आप ग्रुप वन खत्म कर चुके हो और ग्रुप टू की स्टार्टिंग कर रहे हो, तो आप ग्रुप वन के ना कुछ एक आध सब्जेक्ट ना बीच बीच में उठा के रोज एक दो घंटा रिवीजन किया करो, क्योंकि दिन भर तो पढ़ोगे नहीं, उससे बेटर रिवीजन कर लो। रिवीजन क्या होता है, पहले से पढ़ी हुई चीजें हैं तो आपको आसान लगेगी, आसान लगेगी तो दिमाग मोटिवेट होगा। तो साइड बाय साइड आपका रिवीजन रोज चलते रहना चाहिए, एक दो घंटा आप पूरा डेडिकेटेड रखो दिन में रिवीजन के लिए।
मतलब भैया रिवीजन शेड्यूल अलग से नहीं बनेगा, रिवीजन शेड्यूल डेली चल रहा रहेगा, अलग से वो एक महीने वाला वो दूसरा रिवीजन होता है बेटा, वो तो fast track revision, ultra fast track marathon बोलते हैं उसको तो, ठीक है। पर अभी जो रिवीजन साइड बाय साइड रोज एक दो दिन, एक दो घंटा, एक दो घंटा रिवीजन का अपना टाइम टेबल डाल लोगे ना, तो वो भैया आप ये बताओ एक दिन में कितना घंटे पढ़े, दस से बारह घंटे मिनिमम, दस से बारह घंटे मिनिमम आउटपुट होना चाहिए आपका आज से, आज से, ठीक है। तो ये वो बच्चे हो गए जो ग्रुप वन ग्रुप टू में चल रहे थे, बोथ ग्रुप वाले सेम चीज अप्लाई करोगे। रिपीटर्स के लिए कुछ स्पेशल चीजें बता रहा हूँ, कंप्लीट करो वो सब्जेक्ट जिसमें आपने फिफ्टी से कम, अ, स्कोर किया या फेल हो गए हो, ऐसे सब्जेक्ट को आप सबसे पहले उठाओ जिसमें आपका मार्क्स फिफ्टी से कम आया, क्योंकि फिफ्टी से कम आया मतलब आप टू क्लोज टू पास हो, है ना। और अगर आप फेल हो गए हो तो आप वो सब्जेक्ट को पहले कवर करोगे। टारगेट ओरिएंटेड स्टडीज आपकी चल रही होगी, दस से पंद्रह दिन हर सब्जेक्ट को दोगे। जिस सब्जेक्ट में आप पचास से कम मार्क्स लाए हो या फेल हुए उसको आप दस से पंद्रह दिन दोगे, अमेंडमेंट्स के साथ निपटाओगे, ठीक है। टू, टू कप अमेंडमेंट साइमल्टेनियसली, क्योंकि आपकी एक और प्रॉब्लम जो है वो अमेंडमेंट भी है, change in syllabus as per current financial, ठीक है। तो आपको उस सब्जेक्ट में फोकस करना ही है जिस सब्जेक्ट में आप क्लियर नहीं कर पाए, प्लस आपको अमेंडमेंट्स के साथ फोकस करना है, तो ये आपके लिए एक सिरदर्द रहने वाला है, अमेंडमेंट्स आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है। और फाइनली रिवीजन वीडियो मेरे साइड से आएंगी तो वो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगी, क्योंकि आप लोग बहुत पहले पढ़ चुके हो, पिछले साल पढ़े थे, तो मे बी आप धीरे धीरे चीजों को भूलते जाओ, तो आप तो अपने नोट्स का यूज करके रिवाइज करते रहना, प्लस साथ में मैं रिवीजन वीडियोस लेके आऊंगा तो वो चीजें तुम लोगों को बहुत ज्यादा हेल्पफुल होंगी। बाकी अगर तुम पूछो कि भैया एक स्टडी प्लान बता दो, तो this is a specific study plan that you are going to formulate your blueprint. अपना ब्लूप्रिंट आप खुद बनाओगे, ब्लूप्रिंट के अंदर क्या क्या चीजें होंगी वो मैं बता दिया हूं। एटलीस्ट दो घंटा लॉ रोज रहेगा, दो घंटा रिवीजन डेडिकेटेड रहेगा, चौदह घंटे में से चार घंटे, बारह घंटे में से चार घंटे चलो मान लेते हैं चले गए, तो आठ घंटे आपके बच गए। इसमें से छह घंटे के आपके वीडियो लेक्चर्स होंगे और दो घंटे की आपकी होमवर्क्स होंगी, ठीक है। जो भी वीडियो में आपको होमवर्क मिलता है वो दो घंटे में आप होमवर्क खत्म करोगे। तो ये आपके डेली का बजट चल रहा होगा, डेली टाइम बजट बोलो इसको, डेली टाइम बजट। प्लस कौन सा सब्जेक्ट कब क्या कैसे उठाना है वो मैं बता दिया हूँ। अपने ट्वेंटी परसेंट सिलेबस को पहले खत्म करो जो दो सब्जेक्ट का बचा हुआ है, फिर दो सब्जेक्ट जो बचे उसको साइमल्टेनियसली स्टार्ट करो। आप जिस भी टीचर से पढ़ रहे हो उन्हीं के अकॉर्डिंग आप पढ़ोगे, तो इसमें मैं क्या बताऊं, ठीक है। इक्कीस जून तक आपको क्या कर देना है, रिवीजन स्टार्ट कर देना है, मतलब बीस जून तक किसी भी हाल में पूरे सिलेबस, वीडियो लेक्चर, सारी चीजें बंद हो जानी चाहिए। इक्कीस जून से आपको अपना रिवीजन चालू करना है, एग्जाम तक चलेगा, ठीक है। और बाकी सारी चीजें राइटिंग प्रैक्टिस गाइस, लिख लिख के प्रैक्टिस करना, मैं बार बार बोल रहा हूं, मैं हजार बार बोल रहा हूं, लिख लिख के प्रैक्टिस करो, लिख लिख के, लिख लिख के, लिख लिख के। मैं अपनी खुद की रिकॉर्डेड क्लासेस में अगर तुम लोग परचेस करके रखे, तुम लोग देखोगे एक भी पीपीटी वीपीटी तो दिखाता ही नहीं हूं। पावर पॉइंट क्या होता है मेरे को नहीं पता, पूरा मसाला लिख देता हूं मैं, हाँ उससे मेरा टाइम जरूर बच जाता है। पूरा मसाला मैं एक बार में लिख देता हूं, मैं वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बोल देता हूं कि सारे नोट्स आप लिख लो। जब आप एक बार नोट्स लिख लिए, हम लोग फ्लूइड तरीके से चैप्टर में आगे बढ़ते हैं, फ्लूइड तरीके से, ठीक है। तो ये एक मतलब अलग तरीका है, ठीक है, सबका अपना अपना तरीका होता है, वो बात है।
तो बस इस वीडियो में तुम लोग इतना इन्फॉर्म करना था। अपनी स्ट्रैटेजी तगड़ी रखो, टाइम आउटपुट जो है 10 से 12 घंटे का कम से कम होना चाहिए। और कोई भी चीज की हेल्प चाहिए हो नीचे कमेंट सेक्शन में मेरे को बता देना। तुम लोगों की पक्का से रिवीजन वीडियोस आएंगी, उसका टेंशन मत लो। मेरे को तुम लोग कमेंट करके बोल रहे थे कब आएंगी कब आएगी, आएगी, टेंशन मत लो, आने वाली है, ठीक है। नेक्स्ट मंथ से आ जाएंगी, नेक्स्ट मंथ के मिडिल से आना चालू हो जाएंगी, उसकी टेंशन तो मत लो। That is all for this video guys. अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं तुम लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए God bless you, take care and bye bye.